हेलो एवरीवन, आज डेट है 26 ऑफ February 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS Academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel Volcano IAS Academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PSC and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि बेरिंग सी को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इंफॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था ब्यूफोर्ट सी को लेकर के, तो ब्यूफोर्ट सी को अगर हम मैप में देखें तो आर्कटिक ओशियन के एक मार्जिनल सी के रूप में ब्यूफोर्ट सी सिचुएटेड है। इसके अलावा अगर हम लैंड रूट से इसके जो प्रेजेंस है उसके बारे में डिस्कस करें तो जो हमारा नॉर्थ अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट के नॉर्दर्न पार्ट में ब्यूफोर्ट सी सिचुएटेड है। The Hindu के फ्रंट पेज पर जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक वेबिनार को एड्रेस किया। ये जो वेबि-, वेबिनार जो है वो हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ऑर्गेनाइज करवाया गया है। इसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये बोला कि मान लो किसी कंट्री के ऊपर जो अदर कंट्री अटैक करता है तो सबसे ज़्यादा हम अपने एनिमी को कब सरप्राइज कर सकते हैं, जब हमारे पास में कुछ ऐसे डिफेंस वेपन हो जिसके बारे में किसी को भी नहीं पता हो। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इसको इंडिया से रिलेट करते हुए ये बोला कि हमारे इंडियन आर्म्स इतने मजबूत होने चाहिए, इतने स्ट्रोंग होने चाहिए कि अगर कोई एनिमी इंडिया के ऊपर अटैक करता है तो वो हमेशा एक सरप्राइज फील करे। और ये कब हो पाएगा, जब हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को आत्मनिर्भर, सेल्फ रिलायंट बना पाएंगे। यहाँ पर बजट के बारे में भी डिस्कशन हुआ कि हमारा जो बजट है उसमें किस तरीके से डिफेंस में हमने आत्मनिर्भरता लाने के लिए हमारे सारे जो प्रोसीजर हैं उन सारे स्टेप्स को हम किस तरीके से इम्प्लीमेंट करेंगे। और बजट में जो हमने एम लिया है कि प्राइवेट इंडस्ट्री एंड स्टार्टअप्स का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हुए हम हमारे डिफेंस सेक्टर को काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्रिएट करेंगे। प्राइम मिनिस्टर ने जो अपना स्टेटमेंट है उन्होंने इसमें ये बोला कि transparent, time bound, pragmatic and fair systems of trial, testing and certification are essential to growth of a vibrant defence industry. इसके अलावा एक इंडिपेंडेंट सिस्टम जो है, जो हमारी सारी प्रॉब्लम्स हैं उनको सोल्व करने में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकता है। रिसेंट ईयर्स में अगर हम हमारे इंडिया की तरफ से अपने एफर्ट्स की बात करें तो डिफेंस सेक्टर को हमने काफ़ी ज़्यादा मजबूत करने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए काफ़ी ज़्यादा आत्मनिर्भर बनने की इंडिया ने कोशिश की है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके बेसिस पर अगर, अगर हमारी गवर्नमेंट इसी तरीके से रेगुलर हम चलते रहे तो बहुत सारे डिफेंस वेपन को लेकर के इंडिया सेल्फ रिलायंट होगा और इससे हमारे न सिर्फ हमारा पक्ष जो है वो मजबूत होगा, हमारे रीजनल एरिया में जो जो कॉन्फ्लिक्ट है उसमें भी हमारे जो अदर कंट्री, जो हमारे नेबर कंट्रीज हैं उनके साथ में हमारे जो रिलेशंस हैं वो काफ़ी इक्वलिटी मेंटेन करते हुए होंगे।
अभी प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो रशिया और यूक्रेन के बीच में जो इशू चल रहा है उसमें भी तो इंडिया को यही लग रहा है ना कि S four hundred defence system जो है वो इंडिया खरीदने की कोशिश कर रहा है और जल्द ही रशिया के द्वारा इंडिया को भेज भी दिया जाएगा। लेकिन इंडिया को यही तो फियर है कि हो सकता है कि चाइना के इन्फ्लुएंस की वजह से इस डिफेंस सिस्टम को हमें मिलने में परेशानी हो जाए और इस डिफेंस सिस्टम का इंडिया यूज़ करना चाह रहा है कि हमारी जो वेस्टर्न बॉर्डर्स है और जो नॉर्दर्न बॉर्डर है उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर कर पाएँ, क्योंकि पाकिस्तान और चाइना के साथ में अगर हम प्रेजेंट टाइम में भी देखें तो रेगुलर हमारा कन्फ्लिक्ट बना हुआ है और कुछ बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको लेकर के कुछ इशू हमेशा बना रहता है। तो ये हमारे इंडिया को मजबूत करने के लिए डिफेंस सेक्टर में उसको लेकर के इंडिया ने अपनी एक आउटलाइन रखने की कोशिश की है कि किस तरीके से हम अपने आप को सेल्फ रिलायंट बनाएंगे ताकि जो हमारे इश्यूज हैं उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व कर सकें। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो यूक्रेन और रशिया के इशू को लेकर के है। वो वहाँ पर स्टार्ट हो गया है। रशिया ने बहुत सारा जो एरिया है, बहुत सारे जो पॉइंट्स हैं वहाँ पर एक साथ में यहाँ पर अकाउंट अटैक किया। इसकी वजह से ऐसा बोला जा रहा है कि र-, र-, यूक्रेन की जो कैपिटल है वहाँ तक रशिया की रीच बन चुकी है। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि मेजरली जैसे कि वेस्टर्न कंट्रीज़ और जो यूक्रेन है वो भी ज़्यादातर यहाँ पर इसी बात पर फोकस कर रहा है कि रशिया ये चाहता है कि यहाँ के जो प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट हैं उनको चेंज करना, अपने अकॉर्डिंग यहाँ की जो भी पावर है उसको रेगुलेट करना रशिया का मेन टारगेट है। ओके, तो उनको चेंज करना और उसके बाद में अपने जो रशिया सपोर्टेड जो गवर्नमेंट है उनको यहाँ पर एस्टेब्लिश करना, ये मेजर एक कोज बताया जा रहा है यहाँ पर अटैक करने का। आप सभी को पता है, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि इंडिया के बहुत सारे स्टूडेंट, स्पेसिफिक अगर हम देखें तो मेडिकल एजुकेशन से रिलेटेड बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो वहाँ पर हैं यूक्रेन में। अब उनको, क्योंकि वहाँ की जो, अ, अगर हम देखें तो एयरबेसेस जो हैं, जो एयरपोर्ट हैं, उनको बंद कर दिया गया है। लेकिन जो अदर कंट्रीज़ हैं, जैसे कि अगर हम यहाँ पर मैप के थ्रू डिस्कस करें तो ये जो एरिया है वो यूक्रेन का एरिया है। ओके, ये क्रीमिया सी है, ये क्रीमिया है, आपको पता है 2014 में रशिया जो है उन्होंने इसको एक्सेस कर लिया था, एनेक्स कर लिया था सॉरी, और ये सी ऑफ अजोव है। तो यहाँ पर यूक्रेन के साथ में जो बॉर्डर एरियाज हैं, जैसे पोलैंड का मिल रहा है, रोमानिया का मिल रहा है, यहाँ पर हंगरी का मिल रहा है, इन सारी कंट्रीज़ में जो इंडिया की एम्बेसी है उनका यूज़ करते हुए उनके साथ में कोऑपरेशन के साथ में, कोलेब्रेशन के साथ में, इन कंट्रीज़ की गवर्नमेंट के साथ में मिलकर के इंडिया कोशिश कर रहा है कि हमारे जो भी स्टूडेंट्स हैं वो वहाँ से बाहर निकल सकें। अब यहाँ पर ये जो वॉर हुआ है इसकी वजह से ये बोला जा रहा है कि एक रिपोर्ट सामने आई कि बहुत सारे यूक्रेन के बहुत सारे जो पॉपुलेशन है वो यहाँ से निकल करके अदर कंट्रीज़ में जा रही है। इसकी वजह से रिफ्यूजीज़ की जो समस्या है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी। जब हमने मिडिल ईस्ट में रेगुलर इश्यूज़ देखे तो हमने देखा था कि वहाँ से लोग निकल करके अदर कंट्रीज़ की तरफ जा रहे हैं, जिसकी वजह से रिफ्यूजीज़ एक टाइम तो ऐसा आया था कि बहुत सारे कंट्रीज़ ने अपने अपना एंट्री देने से मना कर दिया था, जिसकी वजह से रिफ्यूजी एक काफ़ी बड़ा एक वायलेंट इशू के रूप में क्रिएट हुआ था। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर।
यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है वो रशिया और यूक्रेन इशू को लेकर के ही है। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि देखो दोनों की कंट्रीज़ के बीच में जो प्रेजेंट टाइम में वॉर हुआ है, इसकी वजह से न सिर्फ रशिया और यूक्रेन कंट्रीज़ को इफेक्ट देखने को मिलेगा, बल्कि ग्लोबली लेवल पर बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो हम इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट करते हैं हर कंट्री से, उनके ऊपर भी कुछ पॉइंट्स के ऊपर कुछ इफेक्ट्स देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये बताया गया है सबसे पहले इस आर्टिकल में कि जैसे ही रशियन मिलिट्री ने यहाँ पर यूक्रेन के ऊपर अटैक किया, अगर हम देखें तो जो क्रूड ऑयल है उनके प्राइजेज लास्ट एट ईयर से अगर हम कंपैरिजन करें तो उतने हाई देखने को मिले। स्टॉक मार्केट जो है वो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से जंप देखने को मिला। और अगर हम सबसे इम्पोर्टेंट बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर अगर हम बात करें तो येलो मेटल जो है, मींस गोल्ड जो है, इंडियाज़ फेवरेट येलो मेटल जो है वो 15 मंथ्स के हाई पर देखने को मिला। अब यहाँ पर इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि देखो रशिया जो है वो पूरे वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट ऑयल प्रोड्यूसर है। अब यहाँ से तो क्रूड ऑयल के जो प्राइजेस हैं वो तो इनडायरेक्टली हाइक होंगे ही होंगे। क्रूड ऑयल के प्राइस हाइक होंगे तो जो भी हमारे पेट्रोल डीजल के जो प्राइजेस हैं, नेचुरल गैस के जो प्राइजेस हैं वो भी इंक्रीज़ होंगे। इसके अलावा हम जो यूक्रेन जो है वो सनफ्लावर ऑयल का प्रोडक्शन करता है और उसके ऊपर बहुत सारे कंट्रीज़ डिपेंड भी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इन कंट्रीज़ के साथ में जो भी ट्रेड इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है वो इस पर इफेक्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा ये भी बोला जा रहा है कि इन कंट्रीज़ को जो भी हम भेजते हैं, जैसे कि इंडिया जो है इन कंट्रीज़ को जो भी इन यहाँ पर एक्सपोर्ट करता होगा, उन सारे पॉइंट्स के ऊपर भी इशू देखने को मिलेगा, मतलब ट्रेड के ऊपर इफेक्ट देखने को मिलेगा। सीधी सी बात यह है कि कोविड पेंडेमिक की वजह से पहले ही हर कंट्री की जो इकोनॉमी है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन रही। दोबारा से बूस्टअप धीरे धीरे देखने को मिला था, लेकिन ये वॉर वॉर जो इशू क्रिएट हुआ है इसकी वजह से दोबारा से जो गैप है, जो एक इकोनॉमी में जो गैप आ रहा था उसको फिल करने में और ज़्यादा टाइम जो है वो हमें लगने वाला है, क्योंकि इसकी वजह से भी दोबारा से ट्रेड डेफिसिट देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर जो आर्टिकल है, नेक्स्ट आर्टिकल, ये रिलेटेड है इंडिया और श्रीलंका के रिलेशन को लेकर के। हम रेगुलर ये डिस्कस करते रहते हैं, बहुत सारे इशू सामने देखने को मिलते रहते हैं कि इंडिया के जो फिशरमैन हैं उनको डिटेन कर दिया गया है श्रीलंका की नेवी के द्वारा। कल भी हमने डिस्कस किया कि 22 हमारे इंडिया के जो फिशरमैन हैं उनको डिटेन कर दिया गया। तो इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि देखो श्रीलंका की नेवी डिटेन क्यों करती है। पहले तो हम उनकी जो बॉर्डर एरियाज है उसमें एनक्रोच कर जाते हैं। दूसरा सबसे मेजर रीजन ये है कि इंडिया के जो फिशरमैन हैं वो डीप ट्रोलिंग करते हैं। उनके पास में इतने इक्विपमेंट्स हैं कि वो डीप ट्रोलिंग करते हैं। डीप ट्रोलिंग ये होता है कि सी बेड तक जा करके आप जो भी मैरीन रिसोर्सेज हैं उन सभी को कैप्चर करके ले आओ। इससे वहाँ का जो भी फूड सिस्टम है, जो भी वहाँ की एक सीरीज जो है वो सब कुछ इफेक्ट होता है और इस सारे इफेक्ट का फिर इफेक्ट देखने को मिलता है कंप्लीट वहाँ की जो मैरीन बायोडाइवर्सिटी है उसके ऊपर। तो ये मेजर रीजन है। तो वाटर को लेकर के जो डिस्प्यूट है इंडिया और श्रीलंका के बीच में, उसको हमें सॉल्व करना चाहिए। ये जो प्रॉब्लम है बार बार देखी जा रही है, तो इसका एक परमानेंट सॉल्यूशन इंडिया और श्रीलंका दोनों की तरफ से ढूंढने की कोशिश की जानी चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर सेवन पर। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो केरला स्टेट अपने यहाँ पर एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करना के सोच रहा था। 2000 लगभग 19 के लगभग से उन्होंने इसके लिए सर्वे कंडक्ट करवाना भी स्टार्ट कर दिया था। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही ये हुई कि जब उन्होंने सर्वे कंडक्ट करवाया तो यहाँ पर जो जो रूरल एरियाज़ में जो लोग रहते हैं, जो यहाँ के परमानेंट रेजिडेंट है, उन्होंने क्वेश्चनिंग भी की आप किस तरीके के सर्वे, किस चीज़ के लिए सर्वे कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। तो उस टाइम गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी क्लेरिफिकेशन यहाँ पर देने की कोशिश नहीं की गई, जिसकी वजह से प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है कि ये जो प्रोजेक्ट आप बना रहे हो जिसकी वजह से बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डिमोलिश होगा, उसकी भरपाई करने के लिए गवर्नमेंट को पैसा देना होगा और गवर्नमेंट के पास में अगर हम गवर्नमेंट का एक तरीके से पॉकेट अगर हम देखें तो उसमें इतना मनी ही नहीं है। तो पहले से ही जो इकोनॉमिक डिस्ट्रेस स्ट्रेस स्टेट है उसके ऊपर तो आप और ज़्यादा इकोनॉमिक बर्डन क्रिएट कर रहे हो इस प्रोजेक्ट के तहत। तो ये जो केरला का ambitious semi high speed rail corridor project जो है, जिसको के लाइन प्रोजेक्ट या सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट के नाम से भी जानते हैं, उसको लेकर के उनको यहाँ पर प्रोटेस्ट फेस करना पड़ रहा है। ये केरला का मैप आपको शो कर रखा है। इसको अगर हम यहाँ इस तरीके से समझें, यहाँ देखिए ये केरला का मैप हो है, हमारे साउथ इंडिया में केरला इस तरीके से यहाँ पर एग्जिस्ट करता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर नॉर्थ टू साउथ जो पॉइंट है, नॉर्थ टू साउथ जो है केरला का पॉइंट, उनको कनेक्ट करने के लिए ये semi speed, semi high speed railway project जो है उसको एस्टेब्लिश करने की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है। अब गवर्नमेंट का यहाँ पर अपनी तरफ से स्टेटमेंट ये है, मतलब इसके पक्ष में, इस प्रोजेक्ट के पक्ष में गवर्नमेंट का ये बोलना है कि देखो हमें केरला के northern point to southern point तक पहुँचने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता था, बहुत ज़्यादा हमारा मनी भी लगता था। इसके अलावा यहाँ पर कनेक्टिविटी नॉर्थ टू साउथ कुछ नहीं थी, तो हमें अपने जो पर्सनल व्हीकल्स हैं उनको यूज़ करने होते थे, जिसकी वजह से मैक्सिमम टाइम कंज्यूम हो रहा है और व्हीकल ज़्यादा से ज़्यादा लोग पर्सनल व्हीकल यूज़ कर रहे हैं, तो जो हमारे रोड्स हैं उनके ऊपर जो एक्सीडेंट की जो संख्या है वो ज़्यादा हो रही थी। इसकी वजह से अगर हम देखें तो दूसरे इशू जो हैं, व्हीकल की संख्या ज़्यादा है तो पोल्यूशन लेवल भी ज़्यादा रहेगा। तो ये कुछ इशूज रहे जिसकी वजह से गवर्नमेंट चाहती है कि हम यहाँ पर नॉर्थ टू साउथ तक एक प्रोजेक्ट चलाएं और फिर यहाँ पर अदर अदर एरियाज़ में कुछ कनेक्टिंग पॉइंट्स दें, ताकि यहाँ के जो रीजनल एरियाज़ हैं उन तक भी ईजिली कनेक्टिविटी बन पाए इस प्रोजेक्ट के अंदर। ये तो गवर्नमेंट की तरफ से बात है। अब यहाँ पर जो प्रोटेस्टर्स हैं उनका अपनी तरफ से बात बोलना है।
सबसे पहले तो उन्होंने ये बात रखी कि देखो आपने इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं रखी, आपने जब सर्वे कंडक्ट करवाया तब आपको क्लियरली बोलना चाहिए था कि एक रेल प्रोजेक्ट है। दूसरा यहाँ पर बात रखी गई कि अगर 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो उस सेंसस के अकॉर्डिंग केरला जो है वो थर्ड लार्ज थर्ड डेंसली स्टेट है। मतलब यहाँ पर एक किलोमीटर में जो पॉपुलेशन की संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा है अगर हम अदर कंट्री अदर स्टेट से कंपैरिजन करें तो। तो अगर यहाँ पर आप इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करोगे तो इसकी वजह से बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, बहुत सारी एग्रीकल्चर लैंड जो है वो क्या होगी, डिवास्ट होगी। हालांकि गवर्नमेंट ने इसके लिए अपनी बात ये रखी है कि हम जहाँ पर भी हमें लगेगा कि एग्रीकल्चर लैंड डिवास्ट हो रही है उस एरिया में हम एलिवेटेड जो ब्रिज हैं उनका यूज़ करेंगे, जिसकी वजह से जो एग्रीकल्चर लैंड है वो भी ख़राब नहीं होगी, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और अगर हम देखें तो और सारी ये जो कनेक्टिविटी है इससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पर ग-, जो प्रोटेस्टर्स हैं उन्होंने ये भी बोला है कि हमारा जो स्टेट है वो तो पहले से ही इकोनॉमिक डिस्ट्रेस हो रहा है, उसमें आप एक प्रोजेक्ट और ला रहे हो कि इसमें काफ़ी ज़्यादा मनी इन्वेस्ट होगा। गवर्नमेंट ने ये बोला है कि ये हमारा अकेले का प्रोजेक्ट नहीं है, इसमें जो इंडियन रेलवेज़ है वो भी इन्वेस्ट कर रहा है, जिसके बेसिस पर इसके ऊपर जो हमारा इफेक्ट है वो ज़्यादा नहीं पड़ेगा। इसके अलावा अगर हम देखें तो मेट्रो मैन ई श्रीधरन जो है उन्होंने अभी हमारे कुछ टाइम पहले हमारे जो रेलवे मिनिस्टर हैं उनके साथ में डिस्कशन किया था कि देखो इसकी वजह से बहुत सारा हमारा जो बायोडाइवर्सिटी है वो इफेक्ट होगा, तो हमें क्या करना चाहिए, उस बायोडाइवर्सिटी को हमें सेव करते हुए इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करनी चाहिए। मतलब एनवायरनमेंट जो हैजार्डस है उनको भी हमें कंसर्न में लेना चाहिए, उनको भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। ऐसा नहीं है आप प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश करो उसकी वजह से एनवायरनमेंट डिग्रेड हो और फिर बाद में एनवायरनमेंट को सेव करने के लिए आप अलग से प्रोजेक्ट चलाओ। सेम इसी तरीके से केरला में एक हाइडल प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश करने की बात हो रही थी। उस हाइडल प्रोजेक्ट में कुछ यहाँ के जो इम्पोर्टेंट रिवर्स होंगी उनको कनेक्ट करके उनके वाटर का यूज़ करते हुए हाइडल प्रोजेक्ट बनाने की बात हो रही थी। लेकिन जहाँ पर वो, अ, एक तरीके से जो डैम बनाना था उसको कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्ट करने के लिए आपको क्या करना था, वहाँ के जो भी हिली रीजन है उनको डिस्ट्रॉय करना था, तब जाकर के वो डैम बन पाता। तो इसको लेकर के भी पहले प्रोटेस्ट हुआ था कि देखो आप जब हिली रीजन को ही एक तरीके से डिग्रेड कर दोगे तो जिन रिवर के लिए, जिन रिवर के वाटर के लिए आप ये सारी चीज़ें कर रहे हो उन रिवर में वाटर ही नहीं रहेगा। भैया आप हिल रीजन को ही डिस्ट्रॉय कर दोगे तो उनके पास में वाटर कहाँ से आएगा। ओके, तो वाटर नहीं आएगा तो फिर आपके इस प्रोजेक्ट का कोई मतलब ही नहीं है। तो सेम इसी तरीके से ये बोला जा रहा है कि ये जो प्रोजेक्ट है इससे हमें क्या नुकसान होगा, ये सारी चीज़ें जो पहले हैं वो क्लियर होनी चाहिए ताकि ये जो प्रॉब्लम है वो आने वाले टाइम में ज़्यादा इंक्रीज ना हो।
तो ये हमने केरला का जो सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट है उसके बारे में सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो हैं उनको हमने कंक्लूड किया है। लास्ट में कंक्लूजन में आप यही बात देख सकते हो कि गवर्नमेंट और जो पीपल है उनके बीच में पार्टनरशिप कोलैबोरेशन के थ्रू इस तरीके के इश्यूज को हमें सोल्व करना चाहिए। हमारे जो एसडीजी गोल्स हैं उनको भी हमें ज़्यादा से ज़्यादा मेंटेन करना चाहिए, तभी जा कर के हम 2030 तक का जो हमने टारगेट लिया है उसको हम अचीव कर पाएंगे। जो भी हमारे, अ, नेचुरल रिसोर्सेज है उनका हमें सस्टेनेबल यूज़ किया जाना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर 8 पर। यहाँ पर देखो वही बताया गया है कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो किस तरीके से यूक्रेन में जो भी हमारे, अ, स्टूडेंट्स हैं उनको निकालने की कोशिश कर रही है। यहाँ पर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने रशिया के साथ में डिस्कशन किया था कि हमारे बहुत सारे स्टूडेंट हैं यूक्रेन में, उन सभी के लिए, उन सभी को हमें वहाँ से निकालना है तो आपकी हमें हेल्प चाहिए। ओके, और रशिया के साथ में ये भी डिस्कस किया था कि देखो वॉर जैसे सिचुएशन क्रिएट ना हो, जो भी प्रॉब्लम है उसको आप जो है वो एक तरीके से कंसल्टेशन के थ्रू सॉल्व करने की कोशिश करो। तो रशिया की तरफ से, रशिया की तरफ से जो है एक एम्बेसडर डेजिग्नेट जो है वो इंडिया में आए हैं और इस ये जो एम्बेसडर है इनके साथ में इंडिया बहुत सारे पॉइंट्स को लेकर के डिस्कशन करेगा। ये जो वॉर हो रहा है इसको लेकर के भी डिस्कशन हो सकता है और इसमें इंडिया के जो भी विजन है, जो भी इंडिया का व्यू है, उसका हो सकता है कि रशिया जो है वो एक तरीके से रिस्पेक्ट करते हुए इन सारी प्रॉब्लम्स को अपने आप को पुल बैक करने की कोशिश करे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर 10 पर। यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है वो तो बताया गया है कि कोविड की वजह से दोबारा से अब रीओपनिंग की तरफ जो गवर्नमेंट है वो आगे बढ़ रही है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, यहाँ पर एक केस सामने आया और ईडी ने बोला है, ईडी के सामने केस सामने आया कि एक पर्सन ने लोगों से मनी लिए, लोगों से फ्रॉड किया है कि आपको 10% मंथली रिटर्न करवाया जाएगा और जो भी हमारे बिटकॉइंस हैं उसमें मैं आपके मनी को इन्वेस्ट करूंगा, फिर उसके आप-, आपका जो मनी है उसको आपको रिटर्न किया जाएगा। लेकिन बाद में यहाँ पर ब-, बड़ा फ्रॉड सामने आया तो सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को बताया है कि बिटकॉइन को लेकर के आपकी जो लीगलिटी है वो क्लेरिफाई होनी चाहिए कि आप एक तरीके से जो क्रिप्टो करेंसी है उनको किस तरीके से, क्रिप्टो करेंसी को किस तरीके से आप रेगुलेट करोगे। प्रेजेंट टाइम में अगर हम देखें तो हमारे बजट में भी ये डिस्कस किया गया है कि 30% तक हम क्या करेंगे, 30% तक हम क्या करेंगे, उनके ऊपर टैक्स लगाएंगे अगर क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट किया जाता है तो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए ये सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को लेकर के है। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में आप सभी को पता है कि हमारी पार्लियामेंट और उसके आसपास का जो एरिया है उसको रिजुवनेट किया जा रहा है, रिनोवेट किया जा रहा है। तो हमारी जो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफिसेज हैं उनको शिफ्ट किया जा रहा है ताकि यहाँ पर जो भी स्पेस है उसमें नई न्यू तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जा सके।
Next important article foreign page पर। यहाँ पर सबसे पहले तो देखो रशिया ने जो अटैक किया जिसकी वजह से यूक्रेन में बहुत सारा डिमोलिशन देखने को मिला है। यहाँ के जो लोकल लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हुए हैं, उनकी प्रॉपर्टी को काफ़ी ज़्यादा नुकसान इसमें पहुँचा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो नाटो ऑर्गेनाइजेशन ने पहले सपोर्ट करने की बात की थी यूक्रेन को और उसके बाद में सिर्फ डिफेंस वेपन उनको प्रोवाइड करवाने की कोशिश की जा रही है। अगर हम पहले मिलिट्री असिस्टेंस देने की बात की थी कि हम साथ हैं यूक्रेन के, लेकिन जब अटैक हुआ तो उसके बाद में एक तरीके से नाटो ऑर्गेनाइजेशन ने इसमें पर्सनली इंटरफेयर करने से मना कर दिया है। यहाँ पर अब देखो रशिया के ऊपर पहले भी जब रशिया ने क्रीमिया को अनेक्स किया था तो यूएस और जो अदर यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उन्होंने बहुत सारे एक तरीके से उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाए थे, सैंक्शंस लगाए थे रशिया के ऊपर, लेकिन उसका कुछ ज़्यादा इफेक्ट देखने को नहीं मिला था रशिया के ऊपर। तो अभी प्रेजेंट टाइम में जो बाइडेन यूएस के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने अनाउंस किया है कि रशिया के ऊपर कुछ एडिशनल सैंक्शंस लगाई जाएंगी। अब ये जो सैंक्शंस हैं वो इतने हाईली तरीके से हों तब तो उनका कुछ रिजल्ट निकले। अगर आप नॉर्मल कुछ सैंक्शंस लगाते हो तो रशिया एक अपने आप में एक पावर है, उस कंट्री को अगर आप काउंटर करना चाहते हो तो जो सैंक्शंस है वो हाई लेवल के होने चाहिए। और प्रेजेंट टाइम में तो हम देख रहे हैं कि चाइना भी उनको मेजरली सपोर्ट कर रहा है, बहुत सारे पॉइंट्स को लेकर के डिस्कशन कर रहा है। चाइना जो है वो अपने आप को अपना पक्ष मजबूत करने के लिए रशिया के साथ में गया है। आप सभी को पता है कि यूएस और अदर कंट्रीज ने मिलकर के इंडो पैसिफिक रीजन में जो भी चाइना की स्ट्रेटजी है उसको काउंटर करने की कोशिश करना स्टार्ट कर दी है। जैसे कि अगर हम देखें तो क्वाड ग्रुप के थ्रू ऑकस जो ग्रुप है नया बना लास्ट ईयर, जिसमें ऑस्ट्रेलिया को एक तरीके से डिफेंस वेपन के थ्रू उनको स्ट्रेंथन करने की कोशिश की जाएगी और इसमें जो यूके और यूएस मिलकर के ऑस्ट्रेलिया को स्ट्रेंथन करेंगे। स्ट्रेंथन करने का मेन रीज़न यही है कि पैसिफिक ओशियन और इंडो पैसिफिक जो ओशियन है उसमें इनडायरेक्टली जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है, यूरोपियन कंट्रीज़, वो अपने आप को स्ट्रेंथन कर सके। अब इसी को लेकर के चाइना को लगता था कि उनका जो पक्ष है वो भी मजबूत होना चाहिए, तो जैसे ही रशिया को लेकर के रशिया को आ, रशिया को काउंटर करने के लिए NATO organisation, US, European countries ने सपोर्ट करने की बात की यूक्रेन को, तो चाइना जो है वो रशिया के स्टैंड में उनके साथ में खड़ा हुआ है। अब देखो प्रेजेंट टाइम में यूक्रेन के ऊपर जो अटैक हो रहा है इसमें यूक्रेन में चेरनोबिल, चेरनोबिल डिजास्टर आप सभी को पता होगा। चेरनोबिल को लेकर के एक ये जो डिजास्टर हुआ था इसको लेकर के एक सीरीज भी आई थी जिसमें शो किया गया था कि कितना एक तरीके से इफेक्ट देखने को मिला था। तो जब भी इस तरीके की हिस्ट्री से रिलेटेड जो सीरीज आती है वो आप व्यू करना चाहिए, क्योंकि रेगुलर आपको एक पता चलता है कि किस तरीके से क्या इफेक्ट क्रिएट हुआ होगा। तो इस चेरनोबिल जहाँ पर रेडिएशन जो है उसमें स्पाइक देखने को मिला है, ये यूक्रेन ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिया है।
रशिया ने ये जो न्यूक्लियर प्लांट जो है इसको सीज कर लिया है, इसके अलावा चेरनोबिल वाला एरिया जो है उसको कैप्चर कर लिया है। तो यूक्रेन की तरफ से ये स्टेटमेंट है कि देखो यहाँ पर दोबारा जो रेडियो एक्टिविटी जो है, रेडिएशन जो है वो हाई लेवल का देखना पड़ रहा है, देखने को मिल रहा है। अब इसकी वजह से सिर्फ ऐसा नहीं है कि यूक्रेन को इफेक्ट होगा, क्योंकि इस तरीके के जो डिजास्टर होते हैं उनकी कोई बाउंड्री नहीं होती है, कोई बॉर्डर नहीं होती है, तो कंप्लीट जो आसपास का जो रीजनल एरिया है उन सभी कंट्रीज़ को इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो यूक्रेन है उन्होंने आई ए आई ए ई ए जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके उसको भी इसके बारे में बता दिया है कि इस तरीके का रेडिएशन स्पाइक यहाँ पर देखने को मिल रहा है। चेरनोबिल डिजास्टर की अगर हम बात करें तो 1986 के टाइम में ये चेरनोबिल डिजास्टर हुआ था, 26 अप्रैल 1986 में। यहाँ पर जो न्यूक्लियर पावर प्लांट था उसमें टेस्टिंग के टाइम एक ब्लास्ट हो जाता है और ब्लास्ट होने की वजह से यहाँ पर इशू होता है, बहुत सारे लोगों की यहाँ पर डेथ हो जाती है, बाद में भी उनके हेल्थ पर ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है। और इसी तरीके का 2011 में जब सुनामी आई थी जापान में, तब भी फुकुशिमा जो वहाँ का न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसमें इसी तरीके का डिजास्टर देखने को मिला था। तो चेरनोबिल इंपॉर्टेंट नेम है और प्रेजेंट टाइम में न्यूज़ में भी है, तो आपको ध्यान होना चाहिए कि यूक्रेन कंट्री से बिलोंग करता है। अब आई ए ई ए को उन्होंने मैसेज किया है कि इस तरीके की रेडियो एक्टिविटी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो आई ए ई ए को अगर हम देखें तो international atomic energy agency international organisation है, जिसका मेन काम ये है कि जो भी न्यूक्लियर एनर्जी है उसको हम पीसफुल तरीके से यूज़ करें, इसी को प्रमोट करना आई ए ई ए का मेन काम है। ओके, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इस आर्टिकल में देखो ये बोला गया है आई ए ई ए का जो मेन ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करें तो जो, जो भी जो भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको मिलिट्री पर्पस के लिए यूज़ ना किया जाए, उनको पीसफुल तरीके से उनका यूज़ किया जाए। ये सभी इन सभी चीज़ों को सिक्योर करने का काम होता है आई ए ई ए का। 29 जुलाई 1957 को इसको बनाया गया था। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है और प्रेजेंट टाइम में 173 मेंबर इसके स्टेट्स हैं। अभी अगर हम देखें तो ईरान के ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे जेसीपीओए एक्ट के अंडर और जेसीपीओ एग्रीमेंट जो था उसमें भी आई ए ई ए को एक तरीके से स्पॉन्सर कमेटी के रूप में रखा गया था कि आप रेगुलर वहाँ पर इंस्पेक्शन करोगे, व्यू करोगे कि वहाँ पर जो इश्यूज हैं वो इस तरीके की कि वो अपने जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको ज़्यादा तो नहीं बढ़ा रहे हैं। इन सभी को काउंटर करना, इन सभी को व्यू करना आपकी जिम्मेदारी रहेगी। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो यूएस का जो सुप्रीम कोर्ट है, जो फेडरल कोर्ट है, उसके बारे में है। यूएस के प्रेसिडेंट बाइडेन ने केतानजी ब्राउन जैक्सन को सुप्रीम कोर्ट का जो जस्टिस है वो बनाया है। और अगर हम यूएस की हिस्ट्री में देखें तो फर्स्ट ब्लैक वीमेन जो है वो वहाँ की केतानजी ब्राउन जैक्सन जो है वहाँ की क्या बनी है, सुप्रीम कोर्ट की हाईएस्ट कोर्ट की जज बनी है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हम कम्युनिटी बेसिस पर देखें तो आप इक्वलिटी लेकर के आ रहे हो बहुत सारी। अगर हम वहाँ पर देखें तो इस तरीके का, जैसे हमारे इंडिया में कास्ट बेसिस, कास्ट बेसिस जो बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है अगर हम ग्राउंड लेवल पर जाएं, सेम इसी तरीके से जो यूएस जो कंट्री है वहाँ पर भी ब्लैक एंड वाइट का, ब्लैक एंड वाइट का काफ़ी ज़्यादा कन्फ्लिक्शन देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें जो हैं वो इक्वलिटी लेकर के आएंगी, सोसाइटी में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगी और बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं, इनडायरेक्टली जो प्रॉब्लम्स हैं उनको भी रेगुलेट करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी। ओके, तो ये आज का हमारा इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर का सॉरी the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.